प्रेमित्रों आपको प्रेम भरा, नमस्कार सत्यविचन कारिक्रम के आज की श्रिंखला में मैं आप सभू का हारदी कभिनन्नत भी करता हूँ ये जीवन थोड़े दिनों का है, इसलिए इसे सावधानी से जीने की हमें आवशक्ता है दोस्तों राजा दाउद भजन सहीता 49 के पांचवे पद में इस सच्चाई को इस प्रकार से कहता है देख तुने मेरे आयू बालिश भरकी रखी है और मेरी अवस्था तेरी दृष्टी में कुछ है ही नहीं सचमुच सबमनुष कैसे ही इस्थिर क्यों न हो तो भी वैर्थ ठहरे हैं दोस्तों किसने हमारी आयू को निरधारित किया है उसने हमें जीवन दिया है उसने सब कुछ ठहरा दिया है निश्चित कर दिया है इसलिए भला यही है कि हम उससे बुद्धी की बातों को सेखे और सत्य वचन कारिक्रम में हम उसी जीवित परमेश्वर के वचन का व्याख्यात्मक अध्यन कर रहे हैं कि हम जीवन के महत्यों को जाने परमेश्वर ने हमें इस जीवन को यो ही जी कर नस्ट करने के लिए नहीं दिया है बहुत से लोग ऐसा सोचते हैं कि इस जीवन के बाद कोई जीवन नहीं है हमें ऐसे जीना है कि हमारी भेट जीवित परमेश्वर से हो जाए हमारी मुलाकात उस परमेश्वर से हो जाए हम इस करम में इन दिनों अयूब की पुस्टक से अध्यन कर रहे हैं दोस्तों ये हमें परमेश्वर के निकट आने के लिए साहता करता है इसलिए आईए इस अध्यन में आगे बढ़े कि उसकी महिमा की बातों को हम सीखने पाए मेरे मित्रों पिछले अध्यन में हमने देखा कि अयूब के पुस्तक का मुख्य उद्देश है इस पुस्तक में दर्शाय गया है कि एक आत्म निर्भर मनश्य को मन फिराव की आवश्रकता है यही इस पुस्तक की सरोश्ज सिक्षा है आज हम अपने अध्यन में आगे बढ़ेंगे और अध्याय सताइस से देखेंगे अयूब की पुस्तक सताय सध्याय उसके एक से चार पद में लिखा है अयूब ने और भी अपने गुड़ बात उठाई और कहा मैं परमेश्वर के जीवन के शपत खाता हूँ जिसने मेरा न्याय बिगार दिया अर्थाद उस सरशक्तिमान के जीवन की जिसने मेरा प्राण करवा कर दिया क्योंकि अब तक मेरी सांस बराबर आती है और परमेश्वर का आत्मा मेरे नतनों में बना है मैं यह कहता हूँ कि मेरे मुह से कोई कुटिल बात ना निकलेगी और ना मैं कपट की बाते बोलूँगा मेरे मित्रों इस पद के अर्थ को सपष्ट करने के लिए मैं दूसरे शब्दों में इसे कहता हूँ परमेश्वर के शपत जिसने मेरी निर्दोश्टा मिटा दी और सरशक्तिमान जिसने मेरा प्राण करवा किया जब तक मेरी सांसे है और परमेश्वर का आत्मा मेरी सांसों में है मेरे होटों से अधर्म की बात नहीं निकलेगी नहीं मेरी जीव छल की बात कहेगी अयूब सपष्ट करता है कि वह डिगा नहीं वह द्रिड है सोपर चुप है इसलिए अयूब आगे कहता है मैं तुम मेरे मित्रों के लगाए आरोपों को स्विकार नहीं करूंगा इसलिए इसके विफृत वह कहता है अयूब के पुस्तक सताय सध्या उसके पांच पद में लिखा है इश्वर ना करे कि मैं तुम लोगों को सच्छा ठहराऊं जब तक मेरा प्राण ना छूटे तब तक मैं अपनी खराई से ना हटूँगा वह हटी है नहीं क्या उसके मित्रों ने उसे अधिकाधिक आत्मरक्षक बनाया अपने रक्षा में विवात करने के कारण उसमें मन की दीन्ता नहीं आ रही थी वह टूट नहीं रहा था, उसकी बातों से प्रतीत होता है कि परमेश्वर अधर्मी है और अयूब पूर्ण रूपेन निर्दोश है, वह कहता है मैं अपनी खराई से ना हटूंगा अयूब 27 के छे में आगे लिखा है, मैं अपना धर्म पकड़े हुए हूँ और उसको हाथ से जाने ना दूँगा क्योंकि मेरा मन जीवन के किसी दिन के लिए मुझे दोशी नहीं ठाराता मित्रों उसकी बाते सुने, उसके मित्रों ने उसे अपने न्याय की प्रेणा देने के अपेक्षा अपने बचाओ के लिए विवर्ष किया अयूब स्वयम को निर्दोश कह रहा है, देखिए यहां परमिर्षर का नाम नहीं है, अयूब यहां मुर्ख बन रहा है अंत में हम देखेंगे कि अयूब परमिर्षर के समक्ष धूल और राख में है, इन सब बातों में हमारे लिए एक शिक्षा है मैं स्विकार करता हूं कि अयूप के मित्रों की बातें सच थी मेरा अपना विचार है कि उनके मन में अयूप के लिए भलाई थी यद्दिपी उनकी बातें सच थी उन्में सचाई नहीं थी उन्होंने अनुभव, प्रथाओं और विधी विधान की चर्चा अवश्य की, परंतु उन्होंने अयूप पर सत्य का प्रकाशन नहीं किया, उनकी इस भूल के परिणाम सरूप अयूप में स्वविमान जाग उठा, मेरे प्रियों मैं फिर कहना चाहूंगा, क्योंकि यह अत तेधिक महत्पुन है, उन्होंने यह धारना अपना ली थी, कि अयूप में गुप्त पाप है, और वे यथा संभव उसके पाप को उजागर करने के प्रयास में लगे रहे, अयूप ने कोई पाप न तो किया था, और नहीं वह चिपा रहा था, वह जानता था, कि उसके मित ब्रह्म में हैं, अतह, अयूप यही कहता रहा कि वह सही है, निर्दोश है, यही अयूप की भूल थी, उसके मित्रों का गलत होना सिध नहीं करता कि वह सही है, अयूप को परमेश्व की उपस्तिती में होना था, जहां मन की दीनता उत्पन होती, हमारे कश्चों का एक उद दीन बनने के लिए तूटे हैं। किसी ने कहा है कि कष्ट सुरी के समान होते हैं। मौम पर धूब चमकती है तो वह पिघलता जाता है। वही धूब मिट्टी को कठोर बना देती है। कष्ट भी इसी प्रकार अलग-अलग मनिश्यों पर अलग-अलग प्रभाव डालते कुछ लोग मन के दीन बन जाते हैं। वे परमिश्यक के सामने पिघल जाते हैं। अयूब अभी उस अस्थान पर नहीं पहुँचा था। वो अपनी सत्यनिष्ठा के कारण कठोर था। मैं अपना धर्म पकड़े हुए हूँ और उसको हाथ से जाने ना दूँगा। क्यों अनेक कलिस्याई सदस्यों की यही दशा है। उद्धार का आश्वासन पाना बहुत अच्छा है। मेरे मित्रों परन्तु आप एक कठोर पापी हो सकते हैं। जो यह सोच रहा है कि उससे उद्धार का आश्वासन प्राप्त है। जबकि सच यह है कि आपके पास जो है वह आश्वासन नहीं आपका अहंकार है, आपको ऐसा लगता है कि आपने पालिया है, अयूब भी ऐसा ही सोचता था, कि उसने उद्धार पालिया है, परन्तु शिग्र ही वह देखेगा कि यह उसका ब्रह्म है, तो आएए पढ़ें, अयूब 27 अध्याय उसके 27 पद, लिखा है, अयूब उन सबको विपच्छ में मान रहा था, जो उससे सहमत नहीं थे, वे उसके बैरी हो गए थे, वे दुष्ट एवाम अधर्मी थे, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह मनिश्व के लिए एक संकट कालेन इस्तिती है, अब अयूब दुष्ट और उसकी नियती की च अपने घोर कश्टों के मद्धे भी वह दुष्टों के बारे में भाशन जारने की शमता रखता है, आईए हम पढ़ें, अयूब की पुस्तक 27 सध्याय 8 से 11 पद लिखा है, जब परमिश्वर भक्ति हीन मनिश्र का प्राण ले ले, तब यद भी उसने धन भी प्राप्त कि क्या हो, तो भी उसकी क्या आशा रहेगी, जब वह संकट में पड़े, तब क्या परमिश्वर उसकी दोहाई सुनेगा, क्या वह सर्वशक्ति मान में सुक पास सकेगा, और हर समय परमिश्वर को पुकार सकेगा, मैं तुम्हें परमिश्वर के काम के विश्य शिक्षा दू और सर्वशक्तिमान की बात मैं न चिपाऊंगा। रात को बवंडर उसको उड़ा ले जाएगा, पुर्वाई उसे ऐसा उड़ा ले जाएगी और वह जाता रहेगा और उसको उसके अस्थान से उड़ा ले जाएगी। बेरे प्रियों, धन संपता से कुछ नहीं होगा, दुष्ट आग की तरह बुच जाएगा। जैसे हवा से मुम्बत्ती बुच जाती है, एक समय ऐसा आएगा, जब अयूप 27 के 23 में लिखा है, लोग उस पर ताली बजाएंगे और उस पर ऐसी सुसकारियां भरेंगे कि वह अपने अस्थान पर ना रह सकेगा। मुसुलेनी को असंख्य जन प्रणाम करते थे, परन्तु एक दिन मनश्य उसकी लाश को देख आगे बढ़ जाता था, वह मर गया था, उनका धूलरंजित शव पड़ा था, दुष्ट दंड पाएगा, उसकी दुष्टा का अंत होगा, उनकी महिमा समाप्त हो जाएगी, प अयूब के पास विचारों की कमी नहीं है, आएए देखें, सिरिष्टी की कविता, अयूब की यह कविता सरुत्तम कविताओं में से एक है, हमें यह कविता सरुप नहीं दिखती है, परन्तु यह इबरानी भाषा की कविता है, वह अध्भुत बातों की चर्चा करता है, य यहां पर इसी के साथ अध्याय सताय समाप्त होता है और हम अपने अध्यन को अध्याय 28 से जारी रखेंगे। आईए हम पढ़ें अयूब 28 अध्याय एक से तीन पद। चांदी की खानी तो होती है और सोने के लिए भी स्थान होता है जहां लोग ताते हैं। लोहा मिट्टी में से निकाला जाता और पत्थर पिगला कर पीतल बनाया जाता है। मनिश्य अंध्यारे को दूर कर दूर दूर तक खोद खोद कर अंध्यारे और घोर अंधकार में पत्थर ढूंडते हैं। परमेश्वन ने इस प्रित्वी में सोना, चांदी, लोहा और कीमती पत्थर रखे हैं, जिनें खोजपाना कठिन है। मेरे विचार में मनिश्य इस पुराने ग्रह प्रित्वी जिस पर हम वास करते हैं, उसमें खजाने के भंडारों को खोजपाने में समर्थ नहीं हुआ यह अध्याय इस तत्थे को स्पष्ट करता है। इसमें यह भी लिखा है कि इसमें बहमुल्य पत्थर ऐसे भी हैं, जिनें अभी तक खोज़ा नहीं गया है। जो हीरे से भी अधिक मुल्यवान हैं। अयूप की पुस्तक 28 अध्याय उसके 4 और 5 पद में आगे लिखा है। जहां लोग रहते हैं वहां से दूर वे खानी खोदते हैं। वहां प्रिथ्वी पर चलने वानों के पाउं भी नहीं पड़ते। वे मनिश्यों से दूर लटके हुए जूलते रहते हैं। यह भूमी जो है इससे रोटी तो मिलती है परन्तु उसके नीची का स्थान मानों आग से उलट दिये जाते हैं। प्रिथ्वी कीमती पत्थर ही नहीं हमारे लिए भोजन भी देता है। अयूप की पुस्तक 28 सध्या उसके 6-8 पद में आगे लिखा है। उसके पत्थर नील मनी का स्थान है और उसी में सोने की धूल भी है। उसका मार्ग कोई मानसाहारी प आओ नहीं रखा और न उससे होकर कोई सीह कभी गया है। चिलियां पहाडों के उपर आकाश में उरती हैं और जानती नहीं कि प्रिथ्वी में खनीच का खजाना है। गिद भी नहीं जानते कि प्रिथ्वी के गर्भ में खजाना है। प्रिथ्वी में कीमती पत्थर, धन स दबे हैं जो अभी तक होजे नहीं गय और नहीं मनश्य उसे पहचानता है अयूब 28 के नौपद में आगे लिखा हुआ है मनश्य चक्मक के पत्थर पर हाथ लगाता और पहाडों को जड़ ही से उलट देता है मेरे मित्रों परमेश्र भुकंप ले आता है वह भूमी की स्थलकृती ही बदल देता है वह प्रिथिव का खजाना अपनी इच्छा से प्रगट करता है अयूब 28 उसके 10 से 11 पद में आगे लिखा हुआ है वह चटान खोद कर नालिया बनाता और उसकी आखों को हर एक अनमोल वस्तु दिखाई पड़ती है वह नदियों को ऐसा रोग देता है कि उनसे एक बुंद भी पानी नहीं टपकता और जो कुछ चिपा है उससे वह उज्याले में निकालता है अयूब प्रिथिव में उपस्थित कीमती पत्थरों की चर्चा तो करता है परंतु उनसे भी अध इश्वन ने भू घर्ब में खनीच का भंडार रखा है परंतु उस केमती वस्तु का स्रोत क्या है बुद्धी अयूब 28 उसके 12 से 14 पत में हम पड़ते हैं परंतु बुद्धी कहां मिल सकती है और समझ का स्थान कहां है उसका मोल मनश्य को मालुम नहीं जीवन लोक में वह कहीं नहीं मिलती अता सागर कहता है वह मुझ में नहीं है और समंद्र भी कहता है वह मेरे पास नहीं है अयूब अपने मित्रों से कहता है कि उन्होंने बुद्धी की खोज नहीं की है मेरे मित्रों, मैं इसे गद्यांस के संदर्व में अपनी राय प्रगट करना चाहता हूँ मैं नहीं मानता कि समुंद्रितल, अंतरिक्ष और प्रिथ्वी की खोज, प्रिथ्वी की उत्पत्ती के भारे में सच्चा ज्यान प्रदान कर पाएगी मनिश्य को कभी ग्यात नहीं होगा कि उसकी उत्पत्ती कैसे हुई या उसे किसने अस्तित्ववान किया हम अयूब 28 के 15 में आगे पढ़ते हैं चोखे सोने से वह मोल लिया नहीं जाता और न उसके दाम के लिए चांदी तौली जाती है चांद से पत्थर लाने के लिए करणों रुपए खर्च हुए परन्तु इस अत्यधिक महंगे पत्थरों से मनिश्य को जो जानकारी चाहिए मिल नहीं रही है अयूब की पुष्टक 28 के 16-18 पद में आगे लिखा हुआ है ना तो उसके साथ ओपीर के कुंदन की बराबरी हो सकती है और न अनमोल सुलेमानी पत्थर या नील मनि की ना सोना ना कांच उसके बराबर ठाहर सकता है कुंदन के गहने के बदले भी वह नहीं मिलती मूंगे और स्पटिक मनि की उसके आगे क्या चर्चा बुद्धी का मोल मानिक से भी अधिक है मेरे प्रियों जिस ज्ञान की अपिक्षा अयूब अपने मित्रों से करता है कि उस पर प्रगट करें वह मानुए बुद्धी के परे ज्ञान है अयूब 28 के 19 में आगे लिखा हुआ है कूश देश के पदम राग उसके तुल्य नहीं ठर सकते और न उससे चोखे कुंदन की बराबरी हो सकती है मानक ब्योरु भी इसका मुल्यांकन नहीं कर सकता अयूब की पुस्तक 28 सद्याय उसके 20 से 22 बद में आगे लिखा है फिर बुद्धी कहां मिल सकती है और समझ का स्थान कहां है वह सब प्राणियों की आँखों से छिपी है और आकाश के पक्षियों के देखने में नहीं आती विनाश और मृत्यू कहती हैं हमने उसकी चर्चा सुनी है मेरे मित्रों हमने इसके बारे में सुना है परन्तु मृत्यू को भी हमें कुछ बताना सह आवश्यक है मृत्यू हमें बताये कि दूसरी ओर भी कुछ है वह जो हम नहीं जानते मनिश्य मृत्यू के द्वार में कदम रखने के बाद वहां से एक शब्द को पाता है एक महान जादुगर होडीने ने अपने पत्नी को एक कोड दिया था इस कोड के द्वारा वह उसकी आत्मा से संपर्क कर सकती थी उसके मरनो परांथ अनेक जादुगर उसकी पत्नी के पास आए और कहने लगे कि उनके पास होडीने का संदेश है स्रीमती होडीने उनसे कोड पूछ दी तो वे निरुत्तर हो जाते दूसरे शब्दों में होडीने की मृत्यों के बाद उसने किसी से बात नहीं की हम उस संसार से संदेश प्राप्त नहीं कर सकते इससे स्पष्ठ होता है कि कुछ ऐसी भी बाते हैं जिन्हें हम नहीं जानते वह बड़ी रोचक बात करता है अयुप की पुस्तक 28 के 26 में लिखा है और मेह के लिए विधी और गर्जन और बिजली के लिए मार्क ठहराया मेरे प्रियों आलोचक वर्षों तक यही कहते रहे कि यह बात गलत है क्योंकि गर्जन सुनने से पुर्व बिजली चमकती है परन्तु जब यह पता चला कि द्वानी से अधिक तेज प्रकाश की गती है तो स्पष्ट हुआ कि बिजली गर्जन की ही है यह बड़ी विचित्र बात है कि अयुप की पुस्तक का लेखक जानता था कि बिजली गर्जन से उत्पन होती है मेरे प्रियों यह क्या ही अधिक बात है कि हम अयुप की पुस्तक से इन सारे अधिक बातों को सीख रहे हैं प्रभु इस वचन के द्वारा आप सब को अधिकाई से आशिश दे प्रेमित्रों नमशकार मित्रों आज सारा संसार प्रभु इशु मसी के बलिदान दिवस को मना रहा है जिसे हम गुड फ्राइडे कहते हैं यह गुड इसलिए कहलाता है क्योंकि इशु मसी की मृत्यु ने संसार में एक ऐसा एतिहासिक कार्य पूरा किया जो सदियों से अधूरा था और सदियों तक इसकी अब आवशक्ता भी नहीं है और वह कार्य यह है कि परमेश्वर की विवस्था के अनुसार पापी मनुश्य के पाप को हटाने के लिए एक निर्दोश का बलिदान देने की जो आवशक्ता थी उसे उसने अर्थात इश्व ने संसार के सारे मनुश्यों के लिए एक बार में पूरा कर दिया उस कुरूस के उपर आज सभी मनुश्य उस बलिदान पर विश्वास करने के द्वारा परमेश्वर से अपने पापों की शमा प्राप्त कर सकते हैं जो किसी और माध्यम से प्राप्त नहीं के जा सकते उस कुरूस पर भी ईश्व मसी ने हमें साथ अनमोल संदेश दिये जिन पर चल कर हम परमेश्वर के प्रेम को आज संसार में प्रगट कर सकते हैं मित्रों ये ईश्व मसी की साथ वानिया हमारे लिए साथ संदेश है कि यदि हम उसके अनुयाई हैं तो इसके अनुसार हमें भी दुख उठा कर वैसा ही जीवन जीने की अवशकता है प्रगों आप सबों को आशीश दे और मित्रों आपको और आपके परिवार को हमारे सभी दर्शकों को TWR इंडिया और सत्यवचन के कारिक्रम की ओर से आने वाला क्रीष्ट पुनृत्थान दिवस की अग्रिम शुक कामदा है जै मसी की पिछले प्रशन का उत्तर है C. धर्मी अपने पूरे प्रतिवाद के बीच अयुब स्वै्म को धर्मी छहरा रहा था आज का प्रशन है अयुब के पूरे प्रतिवाद के बीच उसकी भूल यह थी कि वह खाली स्थान मान रहा था मित्रों इस प्रसन का उत्तर हमें कल सुब़ 6 बजे से पहले विकल्प A, B, C या D के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ 9651433397 पर SMS या WhatsApp करें सभी विजेताओं को विशेश पुरसकार प्रदान किये जाएंगे धन्यवाद क्या आपको यह कारेक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस्कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं प्रिमित्रों आपने देखा कि अब तक हम अयूग को देख रहे हैं कि वह अपने मित्रों का सामना कर रहा है उनकी बातों को वो रुकने का काम कर रहा है वे उसको समझाने का प्रियास कर रहे थे कि जो विवत्ती उस पर आ पड़ी है वह किसी गुप्त पाप का प्रतिफल है जिसके बारे में वह जानता था कि यह सहीं नहीं है अब क्योंकि उसके मित्र गलत थे अयूब सोचता है कि इस कारण अयूब या स्वैम सहीं वैकती है दोस्तों ये सोच पर अयूब गलत था अयूब ये नहीं सोचता कि यदि उसके मित्र गलत है इसका मतलब वो सहीं है उसके मित्र गलत थे ये सच्चाई अयूब को सहीं नहीं ठहरा सकती अयूब को परमेशवर के चर्णों में तूटे हिर्दय के साथ आने की आवशकता थी हमारे जीवन की विपत्तियों का एक कारण यह भी है कि हमें परमेश्वर के सनमुख तूटे हुए हिर्दय के साथ आने की आउशकता हैं दोस्तों तब वो हमें ग्रहन करेगा हमने देखा कि अयूब की पुस्तक के लिखे जाने का कारण यह नहीं है कि क्यों विश्वासी जन संकट में पढ़ते हैं दुख उठाना इस पुस्तक का मूल उद्देश नहीं है ध्यान से सुनिए परंतु इसके पीछे ये शिक्षा है कि परमेश्वर के लोग पशताप करें मन फिराएं तूटे हुए हिर्दे से परमेश्वर के पास आएं जब हम परमेश्वर को जानेंगे तो उसके सामने जुकेंगे तो वह हमें संकट से बाहर निकालेगा समस्याओं से दीर ले जाएगा समस्या यह है कि हम उसके सामने जुकते नहीं है तूटते नहीं है इसलिए हम पर वो आशीश नहीं पहुँशती पर हम प्रश्ण करते रहते हैं और अपने को II सही ठैराने का प्रयास करते हैं कि हम सही हैं हम सही रास्ते पर चल रहे हैं दोस्तों आवश्यक है कि आज तूट कर, बिखर कर आप परमेश्वर के सामने आईए आईए उसके सामने जुके और अपने जीवन में उसे कारे करने दे आईए प्रार्थ न करे हमारे स्वर्गे पिता परमेश्वर प्रभू ये मानो जीवन की एक बड़ी तरास्दी है विडम्बना है प्रभू कि हम सदा अपने आप को सही समझते है पिता परमेश्वर आज हम तूटे हिर्दे से आपके सनमु खाते है हो सकता है पिता कि हमारे जीवन में अनेक ऐसी बाते हैं जिसने हमारे अंदर घमंड को उत्पन कर दिया है जो बताता है कि हम बहतर है लेकिन प्रभू आज हमने जाना कि हमें सब कुछ समर्पित करना है आपके चड़नों पर पिता परमेश्वर हमारे इन सारे भाईयों के लिए बहनों के लिए प्रात्ना करते हैं सबी हमारे जितने भी दर्शक हैं उनके लिए बिंटी करते प्रभू यदि आज उन्हें आपके पास आने की अवशकता दिख रही है यदि आपका वचन उनके जीवन में कारे किया है तो अनुग्रे करें पिता की वे आज तूटे हुए हिर्दे से आपके सन्मुक आएं अपना सब कुछ आपके सामने रख दें क्योंकि आप जानते हैं प्रभू हमारे जीवन की सच्चाई क्या है हमारे छुपे से छुपे हुए पाप जो हमारे हिर्दे की गहराई में बैठे रहते हैं प्रभू आप उसे जानते हैं और अवशकता है कि हम उन सब को आपके सन्मुक समर्पित कर दें प्रभू हमारे जितने भी भाई बहन इस रीती से आपके सन्मुक आते हैं बिंती है प्रभू आप उन्हें ग्रहन करें और अपनी महिमा के लिए उन्हें उप्योग करें प्रभू धन्यमाद देते हैं हमें ग्रहन करने के लिए प्रार्तना इश्यू के नाम से मांगते हैं आमेन मित्रों मुझे उमीद है कि आज का अध्यान आपके हिर्दे को छू लिया होगा क्योंकि हम परमेश्वर के सामने कुछ भी नहीं है इदि आप इस विशाय में और कुछ पूछना चाते हैं समझना चाते हैं तो कृपिया फोन, SMS या पत्र के द्वारा हम से संपर करें अगले प्रसारण में इस अध्यान को हम आगे बढ़ाएंगे जी हाँ तब तक परमेश्वर के सामने तूट करके अपने आपको समर्पित करें रहें प्रभू आपको आशीष्टे धन्यवाद प्रसा तक करें